नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? गोधरा कांड फिर से न्यूज में है, गोधरा राइट्स 2002। पता है ना क्या हुआ था गोधरा में? ट्रेन जा रही थी, लगभग 60 हिंदू कार सेवक उसमें बैठे हुए थे, अयोध्या से वापस लौट रहे थे। ट्रेन के डिब्बों को बंद करके बाहर से ट्रेन को जला दिया गया एक मुस्लिम मॉब के द्वारा, ऐसा बोला जाता है, और अंदर जितने भी लोग थे सबकी मृत्यु हो गई। उसके बाद भयंकर दंगे भड़के, हजार से ज्यादा लोगों की मृत्यु हुई यहाँ पे, हिंदू मुस्लिम्स दोनों। और उसके बाद एक बहुत लंबा लीगल बैटल चला। इस लीगल बैटल में कुछ लोगों ने इल्जाम लगाया उस समय के जो चीफ मिनिस्टर थे नरेंद्र मोदी, जो कि अभी हमारे देश के प्रधानमंत्री साहब हैं, और उनके साथ बहुत सारे मिनिस्टर्स के ऊपर, ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर, पुलिस वालों के ऊपर, कि उन्होंने ऑर्गेनाइज तरीके से दंगों को भड़काया। और इन इल्जाम लगाने वालों में तीन लोग सबसे आगे थे। एक थी Teesta Setalvad, एक थे आपके बी आर श्रीकुमार और एक थे संजीव भट्ट। इन तीनों के रोल को मैं आपको यहां पे बताऊंगा। और ओवरऑल ये जो कुछ भी मैं आपको बता रहा हूं, ये अलग-अलग जो भी मीडिया रिपोर्ट्स हैं इनके हिसाब से बता रहा हूं। और यहाँ पे नाम्बी नारायण जी का भी नाम आया है। नाम्बी नारायण जी कैसे यहाँ पे RB Sreekumar के साथ जुड़े हुए हैं? RB Sreekumar एक एक्स आईपीएस ऑफिसर है, Teesta Setalvad एक सोशल एक्टिविस्ट है, और संजीव भट्ट भी पहले पुलिस में थे। संजीव भट्ट वैसे ऑलरेडी अभी जेल में, अभी के लिए दो लोगों को अरेस्ट किया गया है। एक तो गांधीनगर से अरेस्ट किया गया बी आर श्री, इसको बी आर श्री कुमार को, RB Sreekumar को, सॉरी, ठीक है, तो श्री कुमार मैं बोलूंगा, तो गांधीनगर से श्री कुमार को अरेस्ट किया गया है। और मुंबई में रहती है Teesta Setalvad, तो गुजरात पुलिस आई, Teesta Setalvad को पकड़ के लेके गई। Teesta Setalvad ने बोला कोई वारंट नहीं था, वो बवाल अच्छा खासा हुआ है, न्यूज में आ रहा है। गुजरात जब इनको लेके जाएगा जाएगा तो गुजरात में जाके इनको फॉर्मली अरेस्ट कर लिया जाएगा। तो एक तो संजीव भट्ट पहले से जेल के अंदर है, और RB Sreekumar और Teesta Setalvad को अभी के लिए, Teesta Setalvad को डिटेन किया गया है, इनको फॉर्मली अरेस्ट किया जाएगा गुजरात के अंदर, और RB Sreekumar यहां पे अरेस्ट हो चुके हैं। तब इनको रियल को समझने की कोशिश करेंगे, क्या हुआ था इसको समझने की कोशिश करेंगे, और जो इन लोगों के ऊपर बाकी इल्जाम लगे हैं इसको भी हम लोग यहां पे समझने की कोशिश करेंगे। देखिए ओवरऑल जब ये 2002 वाला गोधरा कांड हुआ, उसके बाद ऐसा बोला गया कि इंस्टीट्यूशनल तरीके से दंगे यहां पे भड़काए गए, और जो टॉप लेवल पे लोग बैठे उन्होंने दंगे भड़काए, और इस कंटेक्स्ट में Teesta Setalvad सबसे आगे थी। जाकिया जाफरी, जो कि अभी बहुत न्यूज में आ रही, एहसान जाफरी की ये वाइफ थी। एहसान जाफरी एक कांग्रेस के पॉलिटिशियन थे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे। गुलबर्ग सोसाइटी मैसेक्रे जो हुआ था, जो कि इन गोधरा राइट्स का एक पार्ट था, बहुत सारे ऐसे लोकल लेवल पे मैसेक्रस हुए थे, तो गोधरा गुलबर्ग सोसाइटी मैसेक्रे में एहसान जाफरी की मृत्यु हो गई थी। तो जाकिया जाफरी एक लंबा बैटल लड़ रही है। अब जाकिया जाफरी को ओवरऑल ऐसा बताया जाता भड़काया किसने? Teesta Setalvad ने, और इनके साथ को पेटिशनर बनी एक केस में, यह केस फाइल हुआ था गुजरात की हाई कोर्ट में। यहां पे नरेंद्र मोदी जी और इकसठ और पॉलिटिशियंस, ब्यूरोक्रेट्स और पुलिस ऑफिसर के ऊपर यह इल्जाम लगाया गया कि इंस्टीट्यूशनल तरीके से इन्होंने दंगे धड़काए हैं। हालांकि गुजरात हाई कोर्ट ने क्लीन चिट दे दी, बोला कोई भी यहां पे सबूत नहीं है।
उसके बाद केस सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट ने स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई। इस टीम ने भी यही बोला कि कोई प्रूफ नहीं है। देखिए, जब दंगे भड़कते हैं ना तो उनको भड़काने के लिए किसी की जरूरत नहीं, भड़कने के लिए किसी भी एक धर्म का इंडिविजुअल मरेगा, उसके घर के लोग भड़केंगे, वो दूसरे को मारेंगे, उसके घर के लोग भड़केंगे, दूसरे को मारेंगे। क्योंकि देखो, किसी भी धर्म के आप इंडिविजुअल हो, सबके खून गर्म है, सबके शरीर में ताकत है। और मैं आपको बता ही चुका हूं पहले कि जो हिंसक दंगे होते हैं ना, जब धर्म के नाम पे लड़ाइयां होती है ना, तो आदमा का दिमाग घूम जाता है। किसी को भी नहीं पता है कि भगवान का उदय कहां से हुआ है, आपका भगवान एक्चुअली में कहाँ है, क्या वो सच में आपको देख रहा है। लेकिन फिर भी धर्म को नाम के लोग, धर्म को लेकर लोग कुछ ज्यादा ही भावुक हो जाते हैं। अब जो Teesta Setalvad है, इनके रोल के ऊपर बहुत से क्वेश्चंस उठाए गए। देखिए, Teesta Setalvad एक एनजीओ चलाती थी जिसका नाम था CJP, citizens for justice and peace. अब इस पर्टिकुलर एनजीओ में इनका एक साथी था जिसका नाम था रईस खान। रईस खान की Teesta Setalvad से बनी नहीं, तो रईस खान ने ओवरऑल सीजेपी छोड़ दिया। बाद में रईस खान ने आके यहाँ पे सबको बताया कि जो Teesta Setalvad है ये लोगों को भड़का रही हैं, जिन लोगों भी दंगे से अफेक्ट हुआ उनको भड़काया है मोदी जी के खिलाफ, बाकी लोगों के खिलाफ, और जबरदस्ती केस फाइल करवाने की कोशिश कर रही हैं। इस प्रकार की बातें यहाँ पे ओवरऑल रईस खान ने Teesta Setalvad के अगेंस्ट आके बोली। मैं आपको ये बता दूं कि Teesta Setalvad के ऊपर और भी बहुत से करप्शन के इल्जाम लगे थे, जो यहाँ पे राइट्स विक्टिम्स के लिए पैसा आया था मदद में, उसमें घपलेबाजी का भी इल्जाम इनके ऊपर लगाया गया। वैसे मैं बता दूं, जो Teesta Setalvad का जो बैकग्राउंड है, इनके जो दादा थे ये ग्रैंड डॉटर है एमसी सेतलवाड़ की, और एमसी सेतलवाड़ इंडिया का पहले अटॉर्नी जनरल थे। इनके जो ग्रेट ग्रैंडफादर थे चिन्मा, चिमन, ये चिमन लाल हरीलाल सेतलवाड़, ये हंटर कमीशन के one of the Indian members थे। तो मतलब इनका बैकग्राउंड काफी रिच है, बट ओवरऑल यहाँ पे ये एक गलत वजह से न्यूज में। तो Teesta Setalvad के ऊपर यहाँ पे इल्जाम लगाया जा रहा है कि इन्होंने लोगों को भड़का के, देखिए यहाँ पे जो एफआईआर खोली गई है वो जाकिया जाफरी के अगेंस्ट नहीं खोली गई है। यहाँ पे बेसिकली Teesta Setalvad, RB Sreekumar और Sanjiv bhatt के ऊपर ये इल्जाम है कि इन्होंने गलत तरीके से चीजों को किया। इनके ऊपर कौन-कौन से एक्ट्स के अंदर एग्जाम लगाया गया तो बता देता हूं। Section 468 forgery for the purpose of cheating, section 471 using a genuine as using as genuine a forged document, मतलब एक गलत डॉक्यूमेंट, एक फॉर्ज डॉक्यूमेंट को जेन्युइन डॉक्यूमेंट की तरह इस्तेमाल करना। फिर सेक्शन 194 प्रोवाइडिंग और fabricating false evidence with intent to procure conviction of capital offence, मतलब कुछ लोगों को जबरदस्ती गलत एक ऐसे ऑफेंस में फंसाना जिसमें फांसी की सजा हो। फिर section 211 false charge of offence made with an intent to injure. Section 218 public servant framing incorrect record और writing with intent to save person from punishment और प्रॉपर्टी फ्रॉम फॉल्स चार्ज। देखिए यहाँ पे सिविल सर्वेंट दो हैं, Sanjiv bhatt भी हैं और RB Sreekumar भी हैं, इनके ऊपर आते हैं। फिर section 120 criminal conspiracy of the IPC. इतने सारे इल्जामों के अंदर आप समझ सकते हो कि इनको यहाँ पे ट्राई किया जा रहा है और ओवरऑल अब लीगली ट्राई किया भी जा सकता है, क्योंकि इस 2002 के गोधरा कांड में सुप्रीम कोर्ट अपना फाइनल वर्डिक्ट दे चुका था। ये जो जाकिया जाफरी ने केस फाइल किया था।
इसको फाइनली सुप्रीम कोर्ट एक बार देखा तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि एसआईटी ने जो कुछ भी कहा है बिल्कुल सही है, इन जिन लोगों के ऊपर इल्जाम लगा था 62 लोगों के ऊपर, इनमें से कोई भी दोषी नहीं है। तो अब ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे दोषी नहीं है, तो इस पर्टिकुलर सुप्रीम कोर्ट के डिस्कशंस में और ये जो एसआईटी के सामने जो डॉक्यूमेंट्स पुटअप किए हैं, इन डॉक्यूमेंट्स से साफ-साफ पता चलता है कि ये जो तीन लोग थे, श्री कुमार, फिर Sanjiv bhatt और Teesta Setalvad, इन्होंने कहीं ना कहीं अपनी पोजीशन का गलत इस्तेमाल किया है, कहीं ना कहीं डॉक्यूमेंट्स को गलत तरीके से पेश किया है, फॉल्स प्रूफ को सामने लाने की कोशिश की है, लोगों को भड़काने की कोशिश की है यहाँ पे आप कह लो इस तरीके की एफआईआर फाइल करने के लिए। तो Teesta Setalvad इस वजह से न्यूज में। अब बात करते हैं RB Sreekumar की। RB Sreekumar, मैं आपको बता दूं कि एक और कंट्रोवर्सी में इन्वॉल्व रहे हैं नाम्बी नारायण से रिलेटेड। नाम्बी नारायण इंडिया के एक बड़ी फेमस एरोस्पेस इंजीनियर रहे हैं, लेकिन 1994 में ये एक गलत केस में फंस गए। देखिए 1964 में विक्रम साराभाई के साथ भी मिले थे, इन्होंने एपीजे अब्दुल कलाम साहब के साथ भी काम किया है और ओवरऑल 1994 में इनके ऊपर ये इल्जाम लगाया है गया कि जो भी इंडिया के अंदर जो सीक्रेट्स हैं, जो डिफेंस सीक्रेट्स हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल जो फ्लाइट टेस्ट डाटा होता है हमारे रॉकेट और सैटेलाइट लॉन्चेस का, उस डाटा को मिलियंस ऑफ डॉलर्स में बेचा किसने? नाम्बी नारायण ने मालदीवियन डिफेंस इंटेलिजेंस सर्विसेज के ऑफिसर को। यह इल्जाम लगाया गया नाम्बी नारायण के ऊपर 1994 में। और उसके बाद बहुत प्रकार, देखिए जब भी देशद्रोह का इल्जाम आपके ऊपर लगेगा भैया आपकी हालत बिगाड़ देंगे। नाम्बी नारायण के ऊपर इल्जाम लगाया गया, हालांकि बाद में 1996 में साफ साफ बोला गया कि नहीं भाई इनके ऊपर जो भी इल्जाम लगाए गए थे गलत थे। 1998 में सुप्रीम कोर्ट ने इनको बाइज्जत बरी किया, सीबीआई ने 1996 में इनके ऊपर से सारे चार्जेस हटाए। लेकिन समझिए ये उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर उन्नीस सौ छियानवे का जो टाइम था ना, ये नरक रहा होगा नाम्बी नारायण के ऊपर। इनको एक करोड़ का कंपनसेशन देने को बोला गया government of Kerala, government of Kerala ने 1.3 करोड़ का कंपनसेशन दिया। बट कोई भी पैसा जो आपकी इज्जत गई हुई होती है, जो आपके साल बर्बाद होते हैं, उसको कंपनसेट नहीं कर सकता। तो नाम्बी नारायण जी के साथ गलत हुआ। अभी रिसेंटली जब ये RB Sreekumar को अरेस्ट किया गया ना इस पर्टिकुलर गोधरा राइट वाले केस के रिस्पेक्ट में, तो ओपनली नाम्बी नारायण ने यहाँ पे आके ये बोला कि मैं बहुत खुश हूं कि RB Sreekumar अरेस्ट हुआ है, क्योंकि जब इनके ऊपर इल्जाम लगाया गया था एस्पियोनाज का, उस समय पे जो इन्वेस्टिगेटर्स आए थे ना, उसमें से एक RB Sreekumar भी थे। तो RB Sreekumar के रोल के ऊपर क्वेश्चन उठाते हुए नाम्बी नारायण ने बोला कि भाई जो कुछ भी यहाँ पे गुजरात के राइट्स के बाद यहाँ पे RB Sreekumar को अरेस्ट किया गया है, बहुत अच्छा हुआ, ऐसा यहाँ पे नाम्बी नारायण बोलते हुए नजर आ रहा है। तो इनके इस स्टेटमेंट से RB Sreekumar की जो ओवरऑल यहाँ पे रेपो है वो काफी इफेक्ट हुई। मैं बहरहाल आपको सारे पहलू यहाँ पे समझा रहा हूं। देखिए ये जो पर्टिकुलर न्यूज है ना कि ये जो गोधरा राइट्स में बासठ लोगों को क्लीन चिट दी गई है, इसके दो पहलू समझ में आएंगे। एक जो कि प्रो गवर्नमेंट है, प्रो बीजेपी है, दूसरे जो कि एंटी बीजेपी है। जो प्रो बीजेपी है वो ऑब्वियस सी बात है बोलेंगे कि भाई सबको फंसाया जा रहा है, अच्छा हुआ इनको छोड़ दिया गया। और जो एंटी बीजेपी है वो बोलेंगे कि भाई जो पावरफुल लोग हैं उन्होंने पैसा खत्म करके और अपना इन्फ्लुएंस खत्म करके अपने आप को छुड़ा लिया। इसके दो पहलू होंगे।
ठीक है ना। एज अ सिविल सर्वेंट आपको जो ऑफिशियल जो आप कह लो स्टैंड है उसको मानना है और at the same point of time कोई बायस नहीं दिखाना। तो अब देखिए अपनी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी के बारे साथ हिसाब से आप किसी चीज के बारे में कुछ भी सोच सकते हो। अब जैसे कि यहाँ पे एक संजीव भट्ट का नाम आ रहा है। संजीव भट्ट ने तो ये तक बोल दिया था, ये भी पुलिस में थे उस समय पे, कि जब ये गोधरा राइट्स हो रहे थे उस समय पे नरेंद्र मोदी जो कि उस समय पे चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने एक मीटिंग ली और उस मीटिंग में सारे ऑफिसर्स को बोला गया कि नहीं भाई आप ओवरऑल ये जो राइटर्स हैं इनको बदला निकालने दो मुस्लिमों के अगेंस्ट, ऐसा संजीव भट्ट ने बोला। हालांकि बाद में एसआईटी की इन्वेस्टिगेशन में पता चला कि जो कुछ भी यहाँ पे संजीव भट्ट बोल रहे थे ये फैब्रिकेट करके झूठ बोल रहे थे, ऐसा सच में कुछ भी यहाँ पे नहीं हुआ था। तो तीन लोगों के ऊपर यहाँ पे गाज गिरी है, एक RB Sreekumar, एक Teesta Setalvad के ऊपर और एक संजीव भट्ट के ऊपर। संजीव भट्ट ऑलरेडी जेल में है और ये दोनों लोग अभी जेल में पहुंचने वाले हैं। जाकिया जाफरी के ऊपर यहाँ पे कुछ भी नहीं किया जा रहा, क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसा बताया जा रहा है कि इंस्टीट्यूशनल तरीके से जो Teesta Setalvad है यहाँ पे लोगों को मोबिलाइज करके जो आ, सरकार थी और जो ये बासठ लोगों थी उनके खिलाफ एक झूठा केस चलाने की कोशिश कर रही थी। तो ये ओवरऑल यहाँ पे न्यूज निकल के आई। अब एक्चुअली में इनको क्या सजा दी जाएगी ये तो भाई देखिए आपकी कोर्ट्स ही डिसाइड करेंगे। ये तीन लोग Teesta Setalvad, RB Sreekumar और संजीव भट्ट, ये तीन ऐसे नाम थे जो कि बहुत हद तक ओवरऑल यहाँ पे इस गोधरा राइट्स के मुद्दे को जिंदा रखने की कोशिश कर रहे थे। पिटीशन फाइल करके जो बासठ लोग थे इंक्लूडिंग प्रधानमंत्री मोदी और बाकी मिनिस्टर्स, और इनको फंसाने की कोशिश कर रहे थे। हालांकि एसआईटी ने पूरे प्रूफ और पूरी इन्वेस्टिगेशन के बाद ये पूरा का पूरा जो पिटीशन है इसको फर्जी माना है और बहुत सारे रेलेवेंट सेक्शंस के अंदर इनको बुक किया है, जिसमें सेक्शन 471, 211, 218, 120 B of the Indian Penal Code, section 468 of the Indian Penal Code involve है। अब इस पूरे केस के बारे में आपकी क्या राय है, ये आप भद्र भाषा में ओवरऑल बिना गाली गलौज किए, हो सके तो बिना पॉलिटिकल बायस लिए नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। Let's see कि आपके क्या यहाँ पे व्यूज हैं। मुझे पता है कि यहाँ पे व्यूज बहुत पोलराइजिंग होने वाले हैं, लोग अलग-अलग तरीके से इस चीज को देखेंगे। मैंने आपको बता दिया दो पॉलिटिकल व्यू पॉइंट्स यहाँ पे निकल के आते हैं। Let's see आपके पॉलिटिकल व्यू पॉइंट्स क्या हैं। थोड़ा भद्र भाषा में प्रॉपर हो सके तो पॉलिटिकली न्यूट्रल होकर यहाँ पे आंसर लिखना। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर कर देना, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, Telegram Group ज्वाइन कर लेना। I hope आपको इस प्रकार की वीडियोस पसंद आए। अगर अच्छी लगे तो ज्वाइन और सुपर thanks का ऑप्शन दबा के हेल्प भी कर सकते हैं। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखें।